बोलो श्री सतगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की। बस्तर भूषण रूहन के, ताकि क्यों कहूँ खुशबोए, इन खूबी खुशबोए को शब्द न पहुँचे कोए, शब्द न पहुँचे कोए। हकीकत तले पहाड़ की, ये जो नेक कही जुगत, ए विस्तार इत बहुत है, जुआ कर न सके सिफत, जुआ कर न सके सिफत, हकीकत तले पहाड़ की। अक्षरातीत पूर्ण ब्रह्म परमात्मा धामधनी श्री राज्य के असीम अनुकंपा के द्वारा तारतम सागर दिव्य वाणी अंतर्गत परिक्रमा ग्रंथ के ऊपर हम चिंतन करते आ रहे हैं। तो परिक्रमा ग्रंथ में चौदहवां प्रकरण का बावन नंबर चौपाई तक इससे पूर्व कक्षा तक में हमने चिंतन किया, श्रवण किया और अभी का यह सत्र में हमारा विषय प्रारंभ होने जा रहा है चौपाई तिरपन से। तो यह प्रसंग चल रहा है बंगला के महलों की शोभा को वर्णन करते हुए वहाँ के इर्द गिर्द के और परमधाम के जहाँ कहीं भी वनों के विस्तार हुआ है, उन वनों में वहाँ के पशु पंखियों के और उन वनों में जो वृक्ष है, डालियाँ है, पात है, फल है, फूल है, इन सब में फिर साथ में सखियों के वस्त्र आभूषणों में, यानी कि सार रूप में कहे तो यत्र तत्र सर्वत्र सब वस्तु पदार्थों में खुशबू ही खुशबू है, नूर ही नूर है, इसका चिंतन करा रहे हैं।
समग्र ये प्रकरण का ही अगर भाव देखें, अब तक हमने ये प्रकरण में जो चिंतन किया तो प्रारंभ में पुखराजी ताल का वर्णन हुआ, फिर उसके बाद बंगला के महल अथवा मंदिर, साथ में वहाँ के वन बगीचे, इन सारी शोभाओं का वर्णन हुआ। फिर चलते चलते ये नूर, ये खुशबू, ये सारी शोभा वर्णन प्रसंग, जिसमें बावन नंबर चौपाई में सखियों के वस्त्र आभूषण, इनमें जो खूबी है, खुशबुएं है, उसको शब्द में कहा नहीं जा सकता है, ये भाव का चिंतन कराया। अब तिरपन नंबर चौपाई से हम प्रारंभ करने जा रहे हैं, तो यहाँ सार रूप में बताकर फिर चौवन नंबर चौपाई से ये बंगला के महलों में अथवा मंदिरों में सखियों के भी सेविकाएं खूब खुशहालियाँ किस तरह से रहते हैं और वो किस तरह से सेवा करते हैं, ये प्रसंग भी सामने में आ रहा है। तो तिरपन नंबर चौपाई से देखिए। हकीकत तले पहाड़ की ये जो नेक कही जुगत, ये विस्तार इत बहुत है, जुआ कर न सके सिफत। हकीकत मतलब वास्तविकता, सारा विस्तार। तले पहाड़ की, पहाड़ के तले ये बंगला की जो विस्तार है, इसकी वास्तविकता है, इसकी शोभा है। ये जो नेक कही जुगत, इसको मैंने थोड़ा सा युक्ति से कहा अथवा वर्णन किया। तो यहाँ ताले पहाड़ की ये शब्द को आधार बना करके ये बंगला के महलों के प्रसंगों को समझना होगा। वैसे तो सारा पुखराज पहाड़ का ही वर्णन करके आए हैं, लेकिन अभी यहाँ प्रसंग बंगला का चल रहा है, इसलिए तले पहाड़ की हकीकत मतलब बंगलाओं की हकीकत, ये जो थोड़ा कुछ शब्दों में कहा, परंतु ये बेशुमार है, इसको कहाँ तक कहूँ। ये विस्तार अति बहुत है। ये बंगलों के, महलों के, यहाँ के मंदिरों के अथवा जो भी शोभा है, बहुत ही विस्तार युक्त है। जुआ कर न सके सिफत, इसकी सिफत, इसकी महिमा जुआन के द्वारा, शब्द के द्वारा कर नहीं सकता हूँ, किया नहीं जा सकता है, इस तरह से बताए। अब देखिए, जैसे कि कहा चौवन नंबर चौपाई से ये खूब खुशहालियों का प्रसंग चिंतन करा रहे हैं।
तो खूब खुशहालियां कौन है? बारह हजार सखियों के भी सेविकाएं अथवा अंग स्वरूपा। जैसे श्री राज्य के आनंद स्वरूप श्यामा जी, श्यामा जी के आनंद स्वरूप बारह हजार सखियां, बारह हजार सखियों में भी प्रत्येक एक सखी के बारह बारह हजार अंग अथवा आनंद स्वरूप खूब खुशहालियां, तो सब मिलाते समय चौदह करोड़ चालीस लाख की संख्या में ये खूब खुशहालियां अथवा सखियों की भी सेविकाएं हैं। तो बाकी तो चौपाई ही चिंतन कराएंगे। तो देखिए चौपाई नंबर चौवन में, जिन जानो रूहन को अरस में सेवक नाही, हुकुमे काम करावत जो आवत दिल माहे। जिन जानो, ऐसा मत समझना, रूहन को, परमधाम के सखियों को, बारह हजार सखियों का, अरस में सेवक नाही, परमधाम में कोई सेवक यानी कि सेविकाएं ही नहीं है। तो भाव क्या हुआ? ऐसा मत समझना कि परमधाम में सखियों के सेवक ही नहीं है, क्योंकि राज्य की सेवा करने के लिए, श्यामा जी की सेवा करने के लिए तो ये सखियां ही सेविकाएं हैं, सेवक है। तो फिर ये सखियां तो स्वयं सेविकाएं हैं, तो फिर इन सखियों के लिए तो सेविकाएं नहीं होंगे, ऐसा मत समझ लीजिए, प्राणनाथ जी कहते हैं। तो सखियों के सेविका के रूप में अथवा सेवक के रूप में कौन उपस्थित होते हैं परम धाम में? कहते हैं हुक्मे काम करावत, हुक्म ही वहां पर काम कर लेता है अथवा सेवा कर लेते हैं। कहने का अर्थ, जब चाहे उस समय में हुक्म करे, तुरंत सामने में सेवा के लिए उपस्थित हो जाते हैं। तो ये संकेत वही खूब खुशहालियों के लिए है। तो हुक्मे काम करावत जो आवत दिल माहे, सखियां जिस समय में जिस तरह की सेवा के लिए अपने को जरूरत पड़े और दिल से सोचते हैं, उसी समय में ये खूब खुशहालियां रूप सेविकाएं जो हुक्म के द्वारा काम करते हैं वो तत्क्षण सामने में उपस्थित होते हैं और सखियों के सेवा करते हैं। जो आवत दिल माहे।
अब इसको और खुलासा करके कह रहे हैं, देखिए पचपन में, एक एक मोमिन के अलेखे सेवक बड़ी साहेबी बक्का मिने बंदे तीन माफक। देखिए, एक एक मोमिन के, एक एक सखियों के, ब्रह्मात्माओं के अलेखे सेवक। अलेखे मतलब, अब अलेखे शब्द का अर्थ जो लेखनी में नहीं आता है, मतलब हिसाब में नहीं आता है, ऐसे अनंत सेविकाएं हैं एक एक सखी के पीछे। कहा ना, एक एक सखी की बारह बारह हजार सखियां खूब खुशहालियां रूप सेविकाएं हैं, उसको यहाँ अलेखे शब्द के द्वारा बता दिए। बड़ी साहेबी बक्का मिने, परमधाम में राज्य की साहेबी तो है ही, श्यामा जी की साहेबी तो है ही, इन सखियों की भी साहेबी बहुत बड़ी साहेबी है। बड़ी साहेबी बक्कामी ने अखंड परमधाम के अंदर। और जब सखियों की ही इतनी बड़ी साहेबी है तो इनकी सेविकाएं भी उसी माफक होना चाहिए। तो इसीलिए कहा बंदे तीन माफक। बंदे मतलब इनके सेवक, बंदे मतलब वंदना करने वाले, सेवा करने वाले। तीन माफक, उसी माफक। तो जिस तरह से राज्य की साहेबी बहुत बड़ी है, तो जैसे राज्य की साहेबी, राज्य की सेवा करने वाले, राज्य के साथ में रहने वाले सखियां भी उसी माफक। उसी तरह से इन सखियों की भी साहेबी कोई साधारण है? श्री राज्य के साथ में अष्ट प्रहर चौसठ घड़ी हर पल हर क्षण सुख में आनंद में रमने वाले ये सखियां, तो इनकी साहेबी देखिए। तो ऐसी साहेबी इन सखियों के है, तो फिर उनके बंदे, उनकी सेविकाएं, वो भी उसी माफक है, उसी अनुसार है। कहने का अर्थ सखियों के जो अनंत सेविकाएं हैं, सेवक है, वो भी ऐसी ही महिमा युक्त साहिबी लिए हुए हैं। कहना ये है। यहाँ सेविकाएं कहने से फिर बिल्कुल साधारण से ऐसे नहीं है। हम्म, बड़ी साहेबी बक्का मिने बंदी तीन माफक। तीन माफक मतलब उसी माफक, उसी अनुसार।
पुतलियां जवेरन की शोभा सुंदरता अत, कहूँ केती सेवा बंदगी सब आज्ञा सो करत। अब परमधाम में खूब खुशहालियां तो सखियों की सेविकाएं है ही, परंतु सखियों के अलावा, यानी कि सखियां मतलब मैं खूब खुशहाली के लिए बोल रहा हूं यहाँ पर, इन खूब खुशहाली रूपी सखियों के अलावा बाकी और कोई ये बारह हजार ब्रह्मप्रिया सखियों की सेवा नहीं करते, ऐसी बात नहीं है। वहाँ के पशु पंखी जानवर जो भी चेतन रूप है वो सब भी सखियों की सेवा के लिए तत्क्षण हाजिर हो जाते हैं। अब यहाँ जो सेवा का प्रसंग चल रहा है ना, सीधा राज्य की सेवा नहीं है, राज्य की सेवा तो है ही, सखियां करते ही रहते हैं, लेकिन यहाँ प्रसंग सखियों की सेवा के लिए है। तो देखिए, तो पुतलियां जबेरन की, वहां जो पुतलियां है ना वो भी जबीर का है। शोभा सुंदरता अत्त, वो पुतली की शोभा को देखिए, सुंदरता को देखिए, अत्यंत शोभा सुंदरता से युक्त है। तो ये पुतलियां प्रसंग बीच में क्यों आया? मतलब जब जरूरत पड़े ये भी सामने में आकर के सेवा करते हैं। अब हमने तो बुजुर्ग लोगों के मुख से सुना है, अब आप लोगों ने भी सुने होंगे। तो अभी तो सारा इलेक्ट्रॉनिक ज़माना आया, इंटरनेट का ज़माना आया। पहले पहले ये चिट्ठी का आदान प्रदान करते थे तो कबूतर ये चिट्ठी का आदान प्रदान करते थे। यहाँ धरती में भी अब हमने देखा नहीं, इसलिए पहले ही बोला, हमने बुजुर्गों के मुख से सुना है। तो यहाँ धरती में जब एक पंखी कबूतर चिट्ठी का आदान प्रदान करने की सेवा करते हैं, उनकी ऐसी महिमा है, तो फिर परम धाम की चाहे पुतलियां हो, चाहे कोई भी पशु पंखी हो, वो सखियों की सेवा करे, ये कौन सी आश्चर्य की बात है। तो ये सब सेवा के लिए पहले कहा ना, हुक्म काम करत, ये सब हुक्म के स्वरूप है। कोई भी सेवा की जरूरत पड़े एकदम ठैक पुतली सामने में आ जाता है, वो अपनी सेवा कर लेते हैं। रंग महल के प्रसंग में ही साग पान ले आने के प्रसंग में बांदर चांदनी चौक तक जा करके सखियों के साथ साथ में वन में भी जाते हैं, फिर शाक आदि का वो टोकरी लेकर के मादर सिर के ऊपर टोकरी उठा करके ले जाते हैं, सखियां साथ साथ में चलते हैं और चांदनी चौक तक पहुंचने के बाद फिर वहां से उनका छुट्टी। ये प्रसंग तो पहले भी वर्णन हुआ। तो कई प्रकार के जो भी पशु पंखी जानवर है, ये सब हुक्म के स्वरूप के रूप में रह करके सेवा करते हैं। प्रसंग खूब खुशहालियों के द्वारा सेवा होना है, बाकी सब सेवक है, सब सेविकाएं हैं अपनी अपनी तरह से। तो कहा पुतलियां जबेरन की शोभा सुंदरता अत्त कहो केती सेवा बंदगी। इसके अलावा कितने सारे सेवा करने वाले सेवक, बंदगी, सेविकाएं मतलब वंदना करने वाले, अब सेवा करने वाले कितने सारे हैं, कहाँ तक कहूँ मैं। सब आज्ञा सो करत, सब आज्ञा के द्वारा ही, हुक्म के द्वारा ही सब सेवा में तैनात हो जाते हैं। आज्ञा मात्र से, हुक्म मात्र से ये काम करते हैं, सेवा करते हैं, इसलिए इनको हुक्म का स्वरूप, हुक्म काम करत, ये शब्द पहले ही बताया गया है। हम्म, देखिए फिर आगे कहते हैं, या विध सब जानवर और केते कहो पशुअन, सब विध करे बंदगी जैसा शोभित जिन्ना। देखिए अब पुतली सेवा करने की बात बताए, फिर आगे कहते हैं या विध सब जानवर, सब प्रकार के जानवर इसी प्रकार से अपने अपने तरह से सेवा करते हैं। और केते कहो पशुअन, और कितने प्रकार के पशु है, ये सब पशु कई प्रकार से सेवा करते हैं, बंदगी करते हैं, मैं उसको कहाँ तक वर्णन करूं। सब विध करे बंदगी, सब प्रकार से बंदगी करते हैं, सेवा करते हैं। जैसा शोभित जिन्न, जहां पर जिसको जिस सेवा में शोभा होता है, मतलब जिसकी जहां जिस तरह की सेवा की जरूरत पड़े वहीं पर वो तैनात होकर के सेवा कर लेते हैं। और जो जहां सेवा करते हैं उसको वहीं पर शोभा देती है, जैसा शोभित जिन्न। हुक्मे होवे सब बंदगी, आगों इन रूहन, हंसे खेले नाचे गाए, कई विध करे रोशन। अब ये सेवा के लिए हुक्मे होवे सब बंदगी, हुक्म के द्वारा ही सब सेवा हो जाता है। आगों इन रूहन, रूहों के आगे, बारह हजार ब्रह्मप्रिया सखियों के आगे आकर के ये सब हुक्म के माफक ही बंदगी सेवा करते हैं।
अब ये सेवा सेवा की बात तो आई, सेवा क्या करते हैं? सेवा क्या करते हैं? तो परम धाम में ऐसी कोई भारी सेवा नहीं पड़ते हैं। सेवा की प्रकार को देखिए, नीचे क्या क्या कहा, हंसे, खेले, नाचे, गाए, यही है सेवा। कोई आकर के हंसते हैं, उनका हंसने की सेवा है। कोई खेलते हैं, कोई आकर के सामने में नाचते हैं, कोई गाते हैं, अलग अलग प्रकार की सेवा। हुक्म के माफक आकर के अपनी अपनी सेवा को निभाते हैं अथवा करते हैं। कई विध करे रोशन, कई प्रकार से अपनी अपनी सेवा के द्वारा सखियों के हृदय को रोशनाई करते हैं, प्रकाशित करते हैं, स्वयं भी प्रसन्न होते हैं। और फिर ऐसा भी मत समझिए, मैंने पहले कहा कि यहाँ सेवा का जो प्रसंग चल रहा है ये सखियों की सेवा, तो इसका मतलब यहाँ बिल्कुल राज्य श्यामा जी को बिल्कुल ही अलग करने का ऐसा नहीं, राज्य श्यामा जी तो है ही। तो इस तरह से ये पशु पंखी कई तरह के जानवरों के द्वारा हंसने का, खेलने का, नाचने का, गाने का, ये कई तरह की सेवा हो रही है। पशु पंखी जवेरन के अति शोभा अरस में लेत, सब सेवा करे रूहन की, इता ये काम कर देता। देखिए, पशु पंखी जवेरन के, परम धाम की पशु पंखी भी जवेरों के है, जवेरों के, हाँ। अति शोभा अरस में लेता, ऐसे जवेरों की जो पशु पंखी है परमधाम में अत्यंत शोभा लिए हुए, अत्यंत शोभा बढ़ाए हुए सुशोभित है। सब सेवा करे रूहन की, देखिए किसकी सेवा करते हैं? रूहन की। हाँ, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूं यहाँ, सखियां जिस तरह से राजी श्यामा जी की सेवा करते हैं ना, ये सब रूहन की, सखियों की सेवा करते हैं। इता ये काम कर देता, इता मतलब यहाँ ये काम मतलब ये सब काम मतलब सेवा कर देता करते हैं। कई पुतलियां जवेरन की खड़ियां तले इजन, हजार दौड़े एक हुकुमे आगो इन रूहन।
चौपाई ऐसे कोई कठिन नहीं है, फिर भी वो दिल दिमाग में थोड़ा सा सेट हो जाए, बैठ जाए, इसलिए मैं धीरे धीरे ही जा रहा हूँ। हाँ, कहा कई पुतलियाँ जवेरन की, जवेरों की कई पुतलियाँ हैं, खड़ियाँ तले इजन, इजन शब्द का अर्थ हुकुम, हुकुम के तले खड़े हैं, मतलब बिल्कुल तैनात है हाजिर होने के लिए। जिस क्षण में हुकुम करे तुरंत सामने में उपस्थित, इसलिए हजूरी कहते हैं। हजूरी मतलब क्या है? जो हजूर में रहते हैं, हजूर मतलब पास में, करीब में। तो सेवक को हजूरी कहते हैं ना। तो सेवक जब कभी भी स्वामी के बिल्कुल करीब में रहते हैं, जिस समय में स्वामी को किसी भी सेवा के लिए जरूरत पड़े और बुलाए अथवा आज्ञा दे, तो तत्क्षण सेवा में उपस्थित होने वाले हजूरी सेवक। तो ऐसे ईजन हुकुम के तले बिल्कुल तैनात है, खड़े हैं। एक नहीं, दो नहीं, हजारों। और एक सेवा के लिए एक को जब आज्ञा करते हैं ना, हजारों सामने में उपस्थित हो जाते हैं। देखिए, हजार दौड़े एक हुक्म में, एक बार हुक्म करने से, आज्ञा करने से हजार सेवक दौड़ करके सामने में सेवा के लिए उपस्थित हो जाते हैं, हाजिर हो जाते हैं। हजार दौड़े एक हुक्मे, आगो इन रूहन, किनके आगे, किनके सामने में? इन रूहन, बारह हजार ब्रह्मप्रिया सखियों के सामने में एक बार हुक्म करने से हजारों सेवा के लिए उपस्थित होते हैं। हर रूहों आगे दौड़ ही, ऐसा मत समझिए कि बारह हजार में से अब इतने सारे सब सखियों के पास में तो कहाँ से हजार हजार उपस्थित कराएँ, खड़े करें, ऐसा नहीं। हर एक रूह यानी कि ब्रह्मात्मा सखी के आगे सामने में सेविकाएँ दौड़ते हैं। कई खूबी लेत खुशहाली, कई प्रकार की खूबी शोभा है और खुशहाली लिए हुए। ऐसा नहीं कि यहाँ पर सेवा के लिए दौड़ना पड़ा करके बिल्कुल उदास निराश, ऐसा नहीं, खुशहाली एकदम प्रसन्न चित्त से, और वही उनकी खूबी है, शोभा है। रात दिन कबू न काहेली रहे हमेशा बीच हाल। ऐसा नहीं कि दो घंटा सेवा किया तो फिर ये थक गए होंगे, अब तो ये हुक्म का पालन नहीं कर सकेगा।
नहीं नहीं चलो दिन भर तो सेवा किया, अब तो थक गए होंगे, अब तो फिर रात्रि के समय में तो सेवा में हाजिर हो नहीं पाएगा। ऐसा नहीं, परम धाम में काहे का थकना है। तो इसलिए कहते हैं रात दिन, रात दिन सेवा में हाजिर रहते हैं। कबू न काहेली, काहेली शब्द का अर्थ है आलसी, सुस्ती। कभी भी इनके अंदर आलसीपन नहीं है, सुस्तीपन नहीं है, एकदम जब कभी भी तैनात है। रात दिन कबू न काहेली, रहे हमेशा बीच हाल, हमेशा एकदम हाल मतलब एक ही अवस्था में, मतलब एकदम सक्रिय तैनात ऐसे रहते हैं। जब जिस समय में सेवा के लिए जहां जैसे हुक्म हो तत्क्षण वहां पर उपस्थित हो जाते हैं। रात दिन शब्द आया, हाँ, रहे हमेशा बीच हाल। बंदियां खूब खुशहालियां, लो चौपाई में ही शब्द आया, हमने कई बार खूब खुशहालियां, खूब खुशहालियां, खूब खुशहालियां बोलता आया। अगर आपको मन में संशय भी रहा होगा ये कहाँ से लाया शब्द, तो ये प्राणनाथ जी ने ही लाया है यहाँ। बंदियां खूब खुशहालियां, जाए फिरे ज्यों मन, काम करत दसों दिशा, आए खड़ियां वाहे छिन्न। बंदियां मतलब ये सेविकाएं, कौन है सेविकाएं? खूब खुशहालियां, ये सखियों के ही आनंद अंग है। खूब खुशहालियां रूपी सखियां। जाए फिरे ज्यों मन, मानो कि कोई एक सखी ने ये खूब खुशहाली रूप सेविका को कहीं दूर में जाकर के कुछ लाने का अथवा कोई दूर की कोई सेवा बता दिया, तो वहां दूर तक जाकर के वो सेवा करके आने में बहुत काफी समय लगेगा, ऐसा नहीं, इतनी जल्दी हो जाता है जैसे कि मन का दौड़ हो। कहीं भी मन कितनी जल्दी जा करके आता है, ऐसे ही जैसे हुक्म किया ये बंदियां सेविकाएं खूब खुशहालियां जाए फिरे ज्यों मन, इतना जल्दी जा करके वो सेवा पूरा करके आ जाते हैं जैसे कि मन का दौड़ हो। काम कर दसों दिशा, एक जगह ही नहीं, दसों तरफ, सब तरफ के कार्य को पूरा करके, सेवा को पूरा करके आए खड़ियां वही क्षण, उसी क्षण, तत्क्षण में आकर के फिर बिल्कुल सामने में हाजिर हो जाते हैं, तैनात हो जाते हैं। तो देखिए, पहले सुर में कहा सखियों की सेवा के लिए पुतलियां, फिर पशु जानवर, ये सब।
फिर करते करते यहाँ बताए खूब खुशहालियां, मन के वेग में सेवा करके तत्क्षण सामने में उपस्थित हो जाते हैं। फिर आगे देखिए, ये दौड़े रूहों के मन ज्यों, खड़ियां हुकुमा बरदार, एक रूह मन में चितवे, वह जी जी करे हजार। देखिए, ये दौड़े रूह के मन ज्यों, अब मन में भी किसके मन, मन का भी अपना अपना वेग होगा। तो रूह, रूह मतलब बारह हजार सखियों में से जो रूह जो सेवा के लिए हुक्म कर रहे हैं, वो अपने मन की जिस गति से चाहे कि ये सेवा इतनी गति में हो जाए, जैसा मन चाहते हैं ना, वही रूह के मन की गति में ये सेवा हो जाता है, दौड़ जाते हैं। ये दौड़े रूहों के मन ज्यों, रूह के मन की जैसे गति में दौड़ते हैं। और खड़ियां हुकुम बरदार, बरदार मतलब पालन करने वाले, अथवा पालन करने के लिए हुकुम पालन करने वाले जो सखियां हैं बिल्कुल सामने में खड़े हैं, तैनात है। हम्म। एक रूह मन में चितवे, एक रूह एक सखी, अगर एक कोई भी सेविका को सामने में आ जाए, ये सेवा करे, ऐसा मन में सोचते विचार करते हैं ना, वह जी जी करे हजार, हजारों सेविकाएं जी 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 करके सामने में सेवा के लिए उपस्थित होते हैं। यहाँ एक रूह का मतलब एक सेविका के लिए अगर रूह विचार करे तो जी जी करे हजार, मतलब हजारों सेविकाएं सेवा के लिए सामने में उपस्थित हो जाते हैं। मुख कहने की हाजत ना पड़े, जो उपजे रूहों के दिल, सो काम कर ल्यावे छिन में, ऐसा इनों का बल। और बारीकी भाव से बताए हैं। पहले तो कहा हुक्म करे, आज्ञा करे तो तत्क्षण उपस्थित हो जाते हैं, कहा था ना। ये देखिए तो चौसठ नंबर चौपाई में आकर के और कितनी सूक्ष्म बात बता दी है। हुक्म करने की जरूरत ही नहीं है, आज्ञा करने की जरूरत ही नहीं है। मुखा कहने की हाजत ना पड़े। हाजत शब्द का अर्थ है आवश्यकता, जरूरत। मुख से कहने की आवश्यकता ही नहीं पड़ता है, जरूरत ही नहीं पड़ता है। जो उपजे रूहों के दिल, जैसे ही रूह के दिल में, ब्रह्मप्रिया के दिल में उत्पन्न हुआ ना कोई भी सेवा के लिए जो बात, तो सो काम कर ल्यावे छीन में, क्षण भर में ये खूब खुशहालियां रूप सखियां वो काम करके ले आते हैं, मतलब काम कर लेते हैं। ऐसा इनों का बल, इनों का मतलब इन खूब खुशहालियां अथवा इन सेविकाओं के ऐसा बल है, ऐसा ताकत है, ऐसे सामर्थ्य है। स्वरूप रूहों के दिल के जो कछु ये मन में चाहे, ऊपर तले माहे बाहर एक पल में काम कर आए। स्वरूप रूहों के दिल के, ये जो खूब खुशहालियां सेविकाएं हैं, ये रूहों के दिल के ही स्वरूप है, मतलब उनके ही अंग है। जो कछु मन में चाहे, इसीलिए जो कुछ भी ये सखियां ब्रह्म प्रियाएं मन में चाहते हैं कोई भी सेवा के लिए, तो तत्क्षण ये सेविकाएं रूप खूब खुशहालियां रूप सखियां ऊपर तले माहे बाहर, चाहे ऊपर जा करके वहां सेवा करके आना हो, चाहे तले जा करके सेवा करके आना हो, चाहे माहे अंदर जा करके सेवा करके आना हो, चाहे बाहर कहीं भी पहुंच करके जा करके सेवा करके आना हो, एक पल में काम कर आए, पल भर में सारा काम को पूरा करके आ जाते हैं। कई ले खड़ियां पान डिब्बे, बंदियां बारह हजार की आगों अलेखे। अब कोई ये खूब खुशहाली अरब सखियां ब्रह्मप्रिया सखियों के सामने में कोई तो रुमाल लेकर के खड़े हैं। जैसे रसोई आरोग्य लीला चल रही हो तो रसोई पूरी होने के बाद हाथ धोएंगे, तो, तो हाथ धोने के बाद हाथ पुछाने के लिए, मुंह पुछाने के लिए रुमाल चाहिए कि नहीं? तो जब रसोई लीला हो रही है पहले से ही बिल्कुल रुमाल लेकर के खड़े। अब यहाँ रुमाल लेकर के खड़े मतलब रुमाल ही नहीं, पहले तो जल चाहिए ना, कोई जल लेकर के खड़े। अब इतना संकेत मिलने के बाद तो बाकी तो खुद को समझना चाहिए। हम्म? कई ले खड़ियां रुमाल, फिर अब रसोई आरोग्य करके हाथ धोया और रुमाल से हाथ पूछ लिए, अब क्या होगा? पान का बीड़ा आरोग्य के लिए लायक ही नहीं, इसीलिए उसके लिए पहले से ही पान के डिब्बे लेकर के खड़े हैं। तो देखिए, कई ले खड़ियां पान डिब्बे, कोई सेविकाएं पान के डिब्बे लेकर के खड़े हैं। बंदियां बारह हजार की, बारह हजार सखियों की बंदियां मतलब सेविकाएं, सेवा करने वाले सेविकाएं। आगों अलेखे, बारह हजार सखियों के सामने में अलेखे ऐसे सेविकाएं उपस्थित है, अलग अलग प्रकार की सेवा के सामग्रियों को लेकर के सेवा में हाजिर है।
कई वस्ता आगों ले खड़ियां, बस्तर भूषण कई साज, ये साहेबी अरस अजीम की, ये नहीं ख्वाब के राज। देखिए अब सखियों के श्रृंगार का समय आता है ना, ब्रह्मप्रिया सखियों के, तो ये खूब खुशहालियां रूप सखियां पहले से ही कोई वस्त्र लेकर के खड़े हैं, कोई आभूषण लेकर के खड़े हैं। तो कहा कई वस्ता आगों ले खड़ियां, कई सामग्रियां लेकर के पहले से ही सामने में खड़े हैं। वस्त्र भूषण कई साज, कोई वस्त्र लेकर के, कोई आभूषण लेकर के, कोई कई तरह के साज सामग्रियां लेकर के खड़े हैं। ये साहेबी अर्श अजीम की, ये परम धाम के सखियों की साहेबी है। राज्य की साहेबी तो है ही, तो सखियों की साहेबी है ये। ये साहेबी अर्श अजीम की, ये नहीं ख्वाब के राज, ये ख्वाब संसार के राज, ये साहिबीपन, ये रहस्य नहीं है। ये खूबी इन अरस की, क्यों कहो इन जुआन, कायम सुख साहेबी, ये होए रूहों बीच बयान। ये खूबी, ये शोभा, जो भी सेवा की बात, जो भी भाव प्रसंग वर्णन हो रहा है, ये शोभा, ये खूबी इन अरस की, ये परमधाम का ही है। क्यों कहूँ इन जुआन, इस परमधाम की खूबी, ये शोभा को मैं इस नश्वर संसार के, इस वजूद के जुआन से शब्द में किस तरह से कहूँ। कायम सुख साहेबी, ये तो कायम सुख, अखंड सुख है। साहेबी, साहेब परमात्मा के अखंड सुख, परमधाम का अखंड सुख है ये। ये होए रूहों बीच बयाना, ये तो जिस रूहों ने साहिब के द्वारा ये कायम सुख को प्राप्त किया है, अनुभव किया है, उन रूहों के, उन सखियों के बीच में ही बयान हो सकता है। ये ख्वाब जिमी के बीच में, ख्वाब जुआन के द्वारा इसका बयान करना संभव नहीं है। ये बातें केती कहूँ अरस के जो सुख, साहिबी इन रूहन की, इत वर्णन याही मुख। ये बातें केती कहूँ, इस विषय की बात को मैं कहाँ तक वर्णन करूँ। अरस के जो सुख, ये परमधाम की सारी सुख, इसकी बात को मैं कैसे वर्णन करूँ।
साहेबी इन रूहन की, ये परमधाम की रूहों की साहेबियां हैं। इत वर्णन याही मुख, यह तो इत मतलब यहीं पर, ये जहाँ की साहेबियां हैं परमधाम की साहेबी, वो परमधाम के ही मुख के द्वारा परमधाम में ही वर्णन करना संभव है। ये संसार के बीच में ये झूठी मुख के झूठी जुबान के द्वारा उस साहेबी का वर्णन करना संभव नहीं है। जो जवेर बंदे रूहन के देखो तिना को बल, जानत हो इन विध को देखियो अपनी अकल। जो जवेर बंदे रूहन के, रूहों के बंदे, ब्रह्मप्रियाओं के सेवक अथवा सेविकाएं जो है ना, वो जवेर के हैं। पहले ही आया ना, वहां पशु पंखी भी जवेर का है, पुतली भी जवेर का है करके कहा। तो ये सेविकाएं जो भी है परमधाम के, ये बंदे रूहन के, रूहों के बंदे, ये जो जवेर, जबीर का, देखो तिना को बल, उसकी बल को देखिए, उसकी ताकत सामर्थ्य को देखिए। जानत हो इन विध को, इसके विध मतलब प्रकार, इसके सामर्थ्य को जानते हो, देखियो अपनी अकल, अपनी अकल के द्वारा, जागृत बुद्धि के अकल के द्वारा देखिए, परात्मा के अकल के द्वारा, सुरता के अकल के द्वारा देखिए। ये संसार की झूठी अकल के द्वारा, स्वप्निक अकल के द्वारा, यानी कि स्वप्निक बुद्धि के द्वारा इसको जानना संभव नहीं है। तो देखियो अपनी अकल, अपनी जागृत बुद्धि, सुरता की बुद्धि, परात्मा की बुद्धि के द्वारा इसको चिंतन करिए, तब जा करके इसकी प्रकार को, इसकी विध को जान सकते हो। मैं तुम्हें पूछूं मोमिनो, जो तुम हो अरस के, तुम अपनी रूहों सो विचार के जवाब दो मुझे ये। लो, इतना बताने के बाद अब प्राणनाथ जी कह रहे हैं, हे सखियों, हे मोमिनों, हे ब्रह्म सृष्टियों, मैं आप लोगों को एक बात पूछने जा रहा हूं। मैं तुम्हें पूछूं मोमिनों, हे मोमिनों ब्रह्म सृष्टियों, मैं आप लोगों को पूछता हूं, और जो बात मैं पूछूं वो अरस की बात है। तो आपको मैं ये अरस की बात क्यों पूछ रहा हूं? कहते हैं जो तुम हो अरस के, तुम परमधाम के हो। ब्रह्म सृष्टि को संबोधन करते हुए कह रहे हैं तुम परमधाम के हो, इसीलिए मैं तुम्हें परमधाम की एक बात पूछने जा रहा हूं। जो मैं पूछूंगा तुम अपनी रूह सो विचार के जवाब दो मुझे। ये जैसे पूछा ऐसे ही कान में बात पड़ने से पहले ही जो मर्जी मुख से बताना नहीं। मैं पूछूंगा, मेरी बात अच्छी तरह से सुनना और मन से नहीं, ऊपर कहा अपनी अकल से देखो करके, सत्तर नंबर चौपाई में कहा ना, देखियो अपनी अकल करके। तो यहां इकहत्तर नंबर चौपाई में जाने के बाद कहते हैं अकल से मात्र नहीं, तुम अपनी रूह सो विचार के, अंतर आत्मा से विचार करके, चिंतन करके, समझ करके जवाब दो मुझे, ये मुझे जवाब देना। तो कितने लोगों का आदत होता है ना, सामने वाला का प्रश्न ही अच्छी तरह से समझ में नहीं आता है, पूरी बात सामने वाला ने किया भी नहीं, मतलब प्रश्न भी पूरा नहीं है, उसको बोलने को जल्दीबाजी होता है, सोचे समझे बिना बोलने लगते हैं। ये मोमिन का लक्षण नहीं है, परम नाम की आत्मा का लक्षण नहीं है। इसीलिए मेरी बात को अच्छी तरह से सुनना और अपनी अक्ल से विचार करना, और अक्ल के निर्णय भी कभी-कभी अक्ल भी धोखा दे जाता है। हम्म, अक्ल भी कभी-कभी धोखा दे जाता है। तो अकल मतलब बुद्धि, बुद्धि का काम निश्चय करना है, परंतु हर बात को बुद्धि ही निश्चय करे और वही सही हो, नहीं। कई बार कहा ना, विनाश काले विपरीत बुद्धि, विनाश के समय में बुद्धि विपरीत हो जाता है। ऐसी विपरीत बुद्धि के द्वारा अगर कोई बात निश्चित कर दे तो फिर तो गया। इसीलिए रूह सो अंतरात्मा से निर्णय लेना होगा। प्राण्य जी कहते हैं ना, जोलो आत्म न देवे साख, तोलो प्रबोध दीजिए कई लाख। जब तक अपनी आत्मा साक्षी नहीं देगी, लाखों उपदेश दीजिए, कुछ काम में आने वाला नहीं है।
तो वो अंतरात्मा साक्षी होना चाहिए। तो अपने अंतरात्मा को साक्षी रख करके विचार करके बताइए, जवाब दो मुझे ये। कहते हैं, उड़त पर के वाव से कोट ब्रह्मांड देवे उड़ाए, एक छोटी चिड़िया अरस की ताकि लड़ाई क्यों कही जाए। मतलब ये भाव चौपाई में यहाँ सामने में आया, मैंने पहले भूमिका में शायद संकेत किया था, मुझे याद है इश्क के प्रकरण के प्रसंग में कि परमधाम का इश्क हृदय में प्रकट हो जाए और यह संसार और ये शरीर ऐसे ही रहे। जो कभी आवे मीने शब्द तो चौदह तबक करे रद्द। वहां पर ये प्रसंग उदाहरण के रूप में मैंने पेश किया था दो बात। क्या? परमधाम के एक बालू का कण चौदह लोक ब्रह्मांड को उड़ा देता है, तो इसका हृदय में अनुभव हो जाए, फिर पिंड ब्रह्मांड का क्या हाल होगा। चौदह तबक करे रद्द इसमें। और यहीं पर दूसरा भाव मैं शब्द के द्वारा बता रहा था, वो सामान्य में चौपाई आया कि परमधाम की छोटी सी पंखी उड़ान भरते हैं ना, एक बार उसके पर के वाए हवा से ऐसे चौदह लोक ब्रह्मांड को उड़ा देता है। तो फिर इश्क हृदय में अनुभव हो जाए तो फिर पिंड ब्रह्मांड हो गए सब अगिन, चौदह तबक करे रद्द ये प्रसंग में। तो देखिए यहाँ उड़ता पार के वाव से परमधाम के पंखी, पार यानी कि ये पंख के बल पर जब उड़ते हैं तो ये पंख के द्वारा निकला हुआ वायु मतलब हवा से, तो वायु से क्या हुआ, हवा से परमधाम में पंखी उड़ते समय वो पंख के द्वारा निकला हुआ जो हवा है उससे कोट ब्रह्मांड देवे उड़ाए, ऐसे करोड़ों ब्रह्मांड को उड़ा देता है। एक ब्रह्मांड नहीं, करोड़ों ब्रह्मांड। और फिर आप सोचेंगे ऐसे करोड़ों ब्रह्मांड उड़ाने वाले पंखी तो परमधाम की सबसे बड़ा पंखी की बात किए होंगे प्राणनाथ जी। नहीं, एक छोटी चिड़िया अरस की एक छोटी सी, सबसे छोटी चिड़िया अरस की, परम धाम की, वो जब उड़ते हैं ना, उसके पर के वाव से ऐसे करोड़ों ब्रह्मांड उड़ जाता है। तो एक छोटी चिड़िया अरस की, ताकि लड़ाई क्यों कही जाए। अब उसकी लड़ाई को मैं कैसे वर्णन करूं? कहने का अर्थ क्या हुआ सहुर, जब एक छोटी सी पंखी वो उड़ते हैं, उसके पार के वाये से यानी कि हवा से ऐसे करोड़ों ब्रह्मांड उड़ जाता है एक बार पंख चलाने से। हाँ, उनके एक बार पंख चलाने की वो हवा में इतना ताकत है, तो वो छोटी पंखी जब आपस में लड़ते हैं ना, तो लड़ते समय तो बल लगा करके ही लड़ते हैं ना। उड़ान भरने के लिए एक बार ये पंख चलाने में कितना बल लगता है, और सामने में दूसरे के साथ में एकदम जंग करना हो, युद्ध करना हो, लड़ना हो तो कितना बल रहता है, हैं? हम खुद भी विचार करिए, ऐसे चलते समय अपने मस्ती में चलते समय ऐसे हाथ हिलता है ना। अब परम धाम की पंखी उड़ते समय पर चलने का अर्थ स्वयं अपने में उदाहरण के लिए प्रैक्टिकल देखना हो तो ऐसे चलते समय नॉर्मल हाथ हिलता है, उस समय भी हाथ में एक बल प्रयोग हो रहा है। तो किसी के साथ में एकदम ऐसा तो मत करिए, उदाहरण के लिए बोल रहा हूं, लड़ना हो तो उस समय में फिर इसी में कितना ताकत आता है। तो ऐसे ही ये छोटी सी पंखी उड़ते समय पार की वाय, तो ताकि लड़ाई क्यों कही जाए, उसकी लड़ाई को और उस समय की उसकी बल को, ताकत को मैं कैसे वर्णन करूं। सहुर के द्वारा विचार करके देखिए, एक छोटी सी पंखी से शुरू किया है प्राणनाथ जी ने, यहां से विचार करते करते अब इतने संकेत से आप फिर बड़े पंखी, फिर पशु जानवर, फिर करते खूब खुशहालियां, सखियां, फिर श्यामा जी, राज्य। इसलिए तो राज्य की साहेबी, उनकी बल। हम्म, तो ये बता रहे हैं। देखिए अब इस भाव से फिर चले 73 नंबर चौपाई में, कोट ब्रह्मांड पर के भाव से अरस चिड़िया देवे उड़ाए, तो इन अरस के फील को बल देखो चित्त लाए। सहूर। हम्म, क्या कहा? परम धाम के एक छोटी सी चिड़िया के, मतलब पंखी के पार के पंख के वाये से, हवा से कोट ब्रह्मांड, करोड़ों ब्रह्मांड उड़ा देता है। तो कोट ब्रह्मांड पार के वाये से, पंख के हवा से, अरस चिड़िया, परमधाम की चिड़िया मतलब उसके पंख के वाये से देवे उड़ाए। फिर परम धाम की चिड़िया को ही उड़ा देते हैं, ऐसा नहीं, वो पहला चरण और दूसरा चरण दोनों को मिला करके मिश्रण करके अर्थ करना होगा। तो अरस चिड़िया, अरस की चिड़िया के पंखी के पार के वाय से कोट ब्रह्मांड देवे उड़ाए, दोनों चरण को जोड़ करके ऐसे अर्थ बैठता है। तो अब सार भाव क्या हुआ? अगर परमधाम की एक छोटी सी पंखी के पार के वाए करोड़ों ब्रह्मांड को उड़ा देता है तो इन अरस के फील को, फील मतलब हाथी, परमधाम की बड़ा फील जो हाथी है, बल देखो चित्त लाए, उसके बल को चित्त में ला करके विचार करके देखो। शुरू कहाँ से किया है? इकहत्तर नंबर चौपाई से। हे मोमिन ब्रह्म सृष्टियों, मैं आप लोगों को एक बात पूछने जा रहा हूं, चित्त से विचार करके बताना, तब जा करके यहाँ ये सहूर के साथ में बता करके कुछ पूछेंगे, मतलब ये चित्त से विचार करना होगा। तो देखिए फिर से, तो इना अरस के फील को बल देखो चित्त लाए। अब फील की बात आई तो अब बताते हैं परम धाम में क्या बल कहना। ये सारा बल किसके हैं? राज्य के बल है, कोई भी पशु पंखी कोई किसी से कमी नहीं है। क्यों? अगर फील के बल को देखिए करके इतने में बात रख दें तो अच्छा, इसका मतलब फील हाथी सबसे बड़े हैं, इसीलिए ये सबसे बलशाली है, तो ऐसा अर्थ लगेगा ना। इसलिए प्राणनाथ जी तुरंत उस बात को समेट करके चौहत्तर नंबर चौपाई में कह रहे हैं, ऐसा नहीं कि हाथी में ही ऐसा बल है, वहां परम धाम के खरगोश में भी इतना बल है। अब आकार से देखने से तो, शरीर से देखने से तो कहाँ हाथी कहाँ खरगोश, हम्म? लेकिन खरगोश में भी इतना ताकत है कि फील के साथ में, हाथी के साथ में जंग करने का सामर्थ्य रखता है। सीधा चौपाई को देखिए, फिर उसके अर्थ भाव को देखते हैं। कहा, खरगोश एक जवेर का चले रूह के मनसों, बड़ा फील लड़े अरस का, कहो कौन जीते इनमो। हाँ, प्रश्न देखिए, प्रश्न समझ में आया? ये चौथे चरण को क्वेश्चन मार्क करके पढ़ना होगा, प्रश्नवाचक चिन्ह करना होगा वहां पर। तो क्या कहा? खरगोश एक जबीर का, परम नाम के खरगोश है ना, वो भी जबीर का है। पहले पशु जबेर का कहा, पंखी जबेर का कहा, पुतलियां जबेर का कहा, जानवर जबेर का कहा, तो खरगोश एक जबीर का। चले रूह के मन सो, वो रूह के मन से चलता है, रूह जैसे मन चाहे उसी तरह के खेल तमाशे दिखाते हैं ये खरगोश भी। बड़ा फील लड़े अरस का, खरगोश और बड़ा फील अरस का, परम नाम का, ये दोनों आपस में लड़ते हैं, जंग करते हैं। तो अब प्राणनाथ जी प्रश्न पूछ रहे हैं, कहो कौन जीते इनमो? खरगोश और बड़ा फील में से कौन जीतेगा? विचार करके जवाब देना। फिर से देखिए इकहत्तर नंबर चौपाई को, तुम अपनी रूह सो विचार के जवाब दो मुझे ये। तो इसका अर्थ शरीर बड़ा होने से ही उसमें बल बड़ा होता है और उसका जीत होगा, ऐसा नहीं। किसका जीत होगा? तो जिसके अंदर राज्य महाराज बल भर दे, ताकत भर दे, नजर सिंचन करे, उसी का जीत होगा। तो अगर खरगोश के ऊपर राज्य महाराज अपनी आवेश भरी दृष्टि सिंचन करे तो बड़ा फील गया ऊपर, गिर गया धड़ाम से। हम्म। अब सखियां, हम तो खरगोश के पक्ष में रहेंगे, हम तो फील के पक्ष में रहेंगे कहने वाले, फिर इन सखियों के साहेबी को भी देखिए। तो ये सारी चीज है। ये बाकी भाव तो कई बार चर्चा हुई है, चौपाई के भाव को देखते फिर आगे बढ़ना होगा। खरगोश एक जबेर का चले रूह के मनसों, बड़ा फील लड़े अरस का, कहो कौन जीते इनमो। अब दूसरी बात भी यहाँ थोड़ी सी देखिए, खरगोश तो चलो रूह के मन सो चल दिया मान लिया, बड़ा फील चले रूह के मन सो। यहां अगर हाथी किसी के मन से चले, ऐसा थोड़ी ना होता है। उधर से हाथी आया और आप चाहे हाथी मैं यहां हूं, आप उधर से जाओ, आपके मन ने चाहा, हाँ जाएगा हाथी। परम धाम के हाथी हो या कोई भी हो, रूहों के मन के हिसाब से चलते हैं। अगर लड़ाने की मन हो लड़ते हैं, कुछ भी हो। रूहों दिल चाहे बोलत, दिल चाही शोभा सुंदर, दिल चाही पहरे भूषण, दिल चाही बस्तर। रूह सखियां जैसी दिल चाहे ये सब वैसे ही बोलते हैं। सेविकाएं जो है वो कैसे बोलते हैं? रूह जैसा दिल चाहे, दिल चाही शोभा सुंदर, सखियां जैसे दिल चाहे वैसे ही शोभा सुंदरता होता है वहां पर। ये सखियों की साहेबी है, रूहों की साहेबी है। दिल चाहे पहरे भूषण, जैसा दिल चाहे वैसा ही आभूषण पहनते हैं। दिल चाहे वस्त्र, जैसा दिल चाहे वैसा ही वस्त्र पहनते हैं। यहाँ शब्द प्रयोग हो रहा है पहनना, लेकिन बाद में प्राणनाथ जी स्वयं कहते हैं न पहनना न उतरना, जैसा दिल चाहे वो पहले ही हो जाता है। छिन में श्रृंगार बदले, अब छिन छिन में कहाँ तक पहनना और उतरना करते रहेंगे, वो चिंतन मात्र से हो जाता है, जैसा दिल चाहे वैसा। ये परमधाम की विशेषता है।
करे दिल चाही सब बंदगी, चित्त चाह्या चलत, दिल चाहे बल तेज जोत, सब दिल चाही सिफत। रूहें जैसा दिल चाहे सब बंदगी सेवक सेविकाएं उसी माफक चलते हैं। चित्त चाह्या चलत, जैसा चित्त चाहते हैं उसी हिसाब से चलते हैं। दिल चाही बल तेज जोत, जैसा दिल चाहे उसके अंदर वैसा ही बल होता है, ऐसे ही तेज होता है, ऐसे ही जोत होता है। सब दिल चाही सिफत, सबकी महिमा जैसा दिल चाहे वैसे ही सब महिमा से युक्त है। सब अवस्था आगे ले खड़ियां, ज्यों पातशाही लवाजम, आगो चेतन दिल से खड़ियां सन्मुख एक कदम। देखिए, सखियों की सेवा के लिए खूब कुशलियां रूप सेविकाएं किस तरह से सामने में खड़े हैं, ये प्रसंग पुनः वर्णन कर रहे हैं। सब बस्ता आगे ले खड़ियां, संपूर्ण सामग्रियां लेकर के ये सेविकाएं आगे खड़े हैं। सामग्रियां कैसे हैं देखिए, ज्यों पातशाही लवाजम, लवाजम शब्द का अर्थ है सामग्री। पातशाही लवाजम कैसे होते? पातशाहों के बड़े बड़े पातशाह बादशाहों के। अब ये शब्द भी उदाहरण के लिए बोलना पड़ रहा है। ऐसे पातशाही बादशाही तो मतलब धरती के हिसाब से पातशाही बादशाही समझेंगे तो उसका कोई तुलना ही नहीं है। फिर भी अब क्या करें, तुलना करके बताना पड़ रहा है। इसलिए ज्यों जैसे कि उदाहरण के लिए पातशाही लवाजम, पातशाही सामग्रियां हो, ऐसे सारे सेवा की सामग्रियां लेकर के ये सेविकाएं सखियों के सामने में खड़े हैं। आगों चेतन दिल से, सब आगे सामने में चेतन बिल्कुल तैनात सचेत होकर के दिल से ही भाव से ही सन्मुख होकर के खड़े हैं। खड़ियां सन्मुख एक कदम, सेवा के लिए ये लोग सामने में कैसे खड़े हैं? एक कदम में खड़े हैं। एक कदम में खड़े हैं कहने का मतलब जैसे ही आज्ञा करे अथवा रूह दिल में चाहे दूसरे कदम तो छलांग आगे मारने के लिए। एक कदम में खड़े होने का आशय भाव क्या है? बिल्कुल ही तैनात, बिल्कुल तैयारी अवस्था में। और सोया हुआ हो उसको आज्ञा भी करे कब जगे कब उठे कब तैयार हो जाए, तब तक तो गाड़ी निकल जाएगी। तो एक कदम में खड़े, बिल्कुल सेवा में तैनात है, हाजिर है। सन्मुख एक कदम। रूप रंग रस दिल चाहे, दिल चाही चित्त चितवन, दिल चाही अकल इंद्रियां, करे दिल चाही रोशन। इन सब के चाहे रूप हो चाहे रंग रस हो, कैसा है, दिल चाहे हैं।
हम्म, जैसा दिल चाहे वहाँ वैसा रूप होता है। यहाँ तो कोई मोटा है, मोटा होने का टेंशन, पतला होने की चाह, कोई लंबे है छोटा होने की चाह, छोटा है लंबे होने की चाह, काला है गोरा होने की चाह, गोरा है काला होने, जो अपना है उसमें कोई संतुष्ट नहीं रहते। अरे शरीर है, एक दिन छोड़ना ही है, जैसा है वैसा चलाओ, क्या करना है। परमात्मा ने इतना कृपा करके, मैं पहले भी बोल रहा था, जाको लेत है मेहर में ताए पहले मेहर बनाए वजूद, गुण अंग इंद्री मेहर की रूह मेहर माहे फूकत बूंद। इतना धनी ने कृपा करके दिया हुआ वजूद अपने ही वजूद के ऊपर खुद कंप्लेन कर रहा है। कैसे कैसे लोग होते हैं। ये वजूद धनी ने कृपा करके दिया है, सोच समझ के दिया है, तो दूसरे को देख करके दूसरे के साथ में क्यों अपने भाग्य को और धनी की कृपा को बिगाड़ते हैं। चलो फिर भी अब संसार में तो ऐसा ही है, जो पाया सो पाया। परम नाम में देखिए, रूप रंग रस दिल चाहे, जैसा आप रूप चाहेंगे दिल से वैसा ही होता है। रंग कहो रस कहो, दिल चाही चित्त चितवन, जैसा चित्त से चितवन करते, जैसा दिल चाहते वैसा ही हृदय में चितवनी होता है, आ जाता है। दिल चाही अक्कल इंद्रियां, अक्कल जैसा दिल चाहे वैसा ही होता है, इंद्रियां जैसा दिल चाहे वैसा ही होता है। करे दिल चाही रोशन, जैसा दिल चाहे सब रोशन ही प्रकाश ऐसा ही होता है। ये जो खूब खुशहाली सूरतें सो सब रूहों के दिल, ये जो हर रूहों के आगे खड़ी बांध अपनी मिसल। तो इस तरह से ये जो खूब खुशहालियों की सूरत है, स्वरूप है, जैसा सखियां दिल चाहे उसी प्रकार के हैं। सो सब रूहों के दिल, सारे खूब खुशहालियां के ये सूरत भी रूहों के दिल के माफक ही होते हैं। ये जो हर रूहों के आगे खड़ी, ये खूब खुशहालियां रूप सखियां हर एक रूह यानी कि हर एक ब्रह्मप्रिय आत्मा के सामने में कई खूब खुशहालियां रूप सेविकाएं उपस्थित हैं। बांध अपनी मिसल, पूरा अपनी मिसल जमात को बांध करके सेवा के लिए सामने में उपस्थित है। तो इस तरह 79 चौपाई तक हुआ। तो अब यहीं पर विश्राम करेंगे अभी, फिर अगले सत्र में 80 नंबर चौपाई से आगे बढ़ेंगे। प्रसंग तो वही चल रहा है, तो समय को देखते हुए अभी विश्राम किया जा रहा है। ये जो खूब खुशहाली सूरतें सो सब रूहों के दिल, ये जो हर रूहों के आगे खड़ी बाँध अपनी मिसाल, बाँध अपनी मिसाल। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की प्रणाम।